हेलो एब्रिवन इस वीडियो में हम एंटीए डियू वेरियस पोस्ट के एक्जाम डेट के बारे में डिसकस करने वाले हैं ठीक है तो एक्जाम डेट के बारे में हम डिसकस करेंगे कि आपका एक्जाम कब होगा आप जानते हैं कि एक exam date आज चुकी थी, सारी चीज़े हो गई थी, ठीक है, लेकिन exam से कुछ दिन पहले ही exam postponed कर दी गए थे, ठीक है, और एक बात और कि इस वीडियो में कोई भी official update नहीं है, मैं analysis करके, खुद का analysis करके आपको सारी बाते बताऊंगा, ठीक है, और आप अपन पढ़ाई को कैसे continue रखे, थोड़ सी इस पर भी हम बात करेंगे, ठीक है, और एक चीज में यहाँ पर आने वाले एक दो दिन में कुछ वीडियो प्रवाइड कराऊंगा, इस study से related, ठीक है, अगर मुझे time मिला तो English से related, ठीक है, तो आप इस channel से जुड़े रहे, और channel को subscribe क कर लेना है, और वीडियो अगर पसंद आई, तो आपको like करना है, तो यह वीडियो आपको जरूर देखनी आगे, जो मैं provide कराने वाला हूँ, एक दो दिन में, ठीक है, अगर मुझे time मिला तो, काफी सारे देखे, message आते रहते हैं, कि exam date कब होगी, exam कब होगा, ठीक है, तो इसलिए मैं यह वीडियो बना रहा हूँ, बीच में वीडियो नहीं बना पाए, क्योंकि थोड़ी सी health ठीक नहीं थी, तो चलिए अब discuss करते है, exam date को लेकर के, कि आपका exam कब हो सकता है, देखे, exam कराने के लिए exam center की आवशकता होती है, और NTA जो है, NTA का जो exam है, ठीक है, यह all India exam होगा, मतलब हर जगा भारत के हर जगा इसके center रहने वाले हैं, ऐसा नहीं है कि केवल दिल्ली में ही यह exam होगा, तो all India में इसके center रहेंगे, ठीक है, यानि center के आवशकता होती है, exam कराने के लिए, ठीक है, यह point है, दूसरा point यह है कि आप जानते हैं कि SSC ने already center जो ह exam date निकाली हुई है, ठीक है, SSC stereographer का 11-15 के बीच में है, ठीक है, 11 से लेकर 15 तारिक तक exam होगे, फिर उसके बाद SSC GD के, लगवक 16 नवंबर से आपके 15 दिसंबर तक SSC GD के exam चलने वाले हैं, यानि इतने तारिक के बीच में, इस date के बीच में, 11 नवंबर से लेकर के 15 दिस exam होता है, वो बहुत बड़े लेवल का exam है, काफी सारे बच्चे form apply करते हैं उसमें, तो इतनी जो है, यहाँ पर संभावना है कि इस date के बीच में, exam आपका नहीं होगा, और यह मैं आपको confirm नहीं बता रहा हूँ, एक analysis करने के बाद, ठीक है, 99% chance यही है कि इस date के बीच में आपका exam नहीं होगा, क्योंकि आप जानते है exam कराने के लिए क्या आवशक्ता पड़ते है exam center की, ठीक है ना, तो इस data को analysis करने के बाद, यह निसकर्स निकलता है, कि आपका 99% आपका exam नहीं होगा, और 1% पहले हो भी सकता है, ठीक है, इस date से पहले, तो आपको करना क्या है, आप लगबग एक से डेड़ महीना, एक से डेड़ महीना मान करके आप अपनी study को अच्छे से prepare, अपनी जो study अच्छे से continue रखे, और एक अच्छे से time table बना करके, सारे subject अच्छे से पढ़े, ठीक है, और एक अच्छे सा time table बनाएं आप, लगबग देड़ महीने का एक target ब पढ़े, ठीक है, सारी चीजे cover करनी हैं आपको, चार subject हैं आपके, आपको पता ही है सारी चीजे, तो एक अच्छा से time table बनाओ, और पूरे energetic होकर के आप study करे, और एक दो दिन में आपको मैं videos provide कराने की कोशिश करूँगा, study से related daily ठीक है, तो उसमें आपको जरूर आना है, उस video को जरूर देखना है, वो एक series रहेगी, और उसमें मैं सारी चीजे आपको provide कराऊँगा, ठीक है न, उसमें आपका steno grafer का exam, जो SSC steno का है, वो cover होगा, साथ में NTA का, और उसमें साथ में DSSB के जो exam है, ठीक है, वो सारी cover मैं करूँगा, ओके, तो अगर मुझे time मिला, तो मैं एक से दो दिन में वो आपको चीजे provide कराऊँगा, और content बहुत अच्छा है, काफी time पहले मैंने बना करके रखा हुआ है, अभी थोड़ी health ठीक ना होनी के वज़े से मैं ज़्यादा videos नहीं बना पा रहा हूँ, ठीक है, तो फिलाल इस video में exam date को लेकर के मैंने बना आप अराम से मान करके अपनी तयारी करें, अच्छे से target बनाएं, ठीक है, और यहाँ पर आपके इतना तो time आपके पास है अभी, क्योंकि लगबग 15-20 दिन पहले notice भी आएगा, तो इतना time आपको easily मिल जाएगा, चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, आप अच्छे से प नोट्स बना करके पढ़ना चाहिए, ठीक है, ताकि exam date आती है, आप उसको revise करो, ठीक है न, इस तरीके साब अच्छे से सारे notes बना करके complete कर लो, और जो जो चीज आपकी छोट रही है, उसको आप अच्छे से पढ़लो, ठीक है, जैसे exam date आती है, मैं आपको inform करूंगा, और आप अच्छे से उसको फिर revise कर लेना, ठीक है, चीजों को, चली मिलते है अगली वीडियो में, thanks for watching this video,